ओवरऑल के लिए ही एक हैप्पीनेस, जॉय रहती हुई दिख रही है। मन में एक सुख रहता हुआ दिख रहा है, एक सुकून रहता हुआ दिख रहा है। बहुत ज़्यादा हर चीज़ को लेकर आपके माइंड में एक क्लैरिटी रहती हुई दिख रही है और बहुत अगेन पॉजिटिविटी के साथ आप हर चीज़ को डील कर रहे हैं। एक खूबसूरती, एक ब्यूटीफुल एनर्जीज आप खुद से रिलेटेड महसूस करते हुए दिख रहे हैं और इन जनरल लोगों के लिए भी बहुत लविंग, केयरिंग एटीट्यूड आपका रहता हुआ दिख रहा है। तो चलिए लियोज, आप लोगों के लिए देखते हैं कि 2023 में आपकी डिफरेंट लाइफ के एरियाज में क्या हो रहा है। इस रीडिंग में आप देखेंगे कि 2023 आपके सन साइन के लिए, आपके डिफरेंट लाइफ के एरियाज के लिए कैसा रहेगा, क्या ब्लेसिंग्स 2023 आपके लिए लेकर आ रहा है, कौन से सिग्निफिकेंट मंथ्स आपके लिए 2023 में रहेंगे, क्या आप लोगों के लिए गाइडेंस रहेगी जिसको फॉलो करके आप अपने लिए 2023 को और बेहतर कर सकते हैं। ये रीडिंग बहुत बहुत एक्साइटिंग रहने वाली है क्योंकि इस रीडिंग में मैंने दो मेजर चेंजेस किए हैं। सबसे पहला, बहुत सारे लोग मुझे नीचे कमेंट सेक्शन पे लिखते हैं कि मैम प्लीज़ आप हमारे सामने कार्ड्स निकाला करें। एक्चुअली मैं तुरंत मेडिटेशन के बाद कार्ड्स निकालती हूँ, उस टाइम पे फ्रेम ऑफ माइंड नहीं होता है कि मैं रिकॉर्ड करूँ, लेकिन इस रीडिंग में जब मैं आपके 2023 के कार्ड्स निकाल रही हूँ, उसको मैंने रिकॉर्ड किया है, आपके साथ शेयर किया है, तो आप अपने कार्ड्स को निकलता हुआ देखेंगे। एंड सेकेंडली, इसमें मैंने हॉरोस्कोप स्प्रेड किया है। हॉरोस्कोप में 12 हाउसेस होते हैं जो आपके लाइफ के डिफरेंट एरियाज़ को रिप्रेजेंट करते हैं। तो बहुत डिटेल में आप जानेंगे कि आपकी लाइफ के डिफरेंट एरियाज़ में 2023 में क्या हो रहा है। And before I start the reading, wish you all a very very happy new year. I really wish कि 2023 आपके लिए ढेर सारी खुशियाँ, ढेर सारा प्यार, ढेर सारी सक्सेस लेकर आए। जो भी आपने अपने लिए गोल्स बनाए हैं 2023 के लिए, उनको आप ज़रूर ज़रूर अचीव करें। और एक वीडियो भी मैंने स्पेसिफिकली 2023 की जनरल एनर्जीज़ के लिए बनाया है, आप चाहें तो उसको भी देख सकते हैं और उसमें टिप्स भी हैं कि कैसे आप अपने लिए 2023 को और बेहतर करें। एंड एक और चीज़ आपसे कहना चाहूँगी कि प्लीज़ प्लीज़ इस रीडिंग को आप एज गाइडेंस लें। जिस भी लाइफ के एरिया के लिए आपको लगे कि भाई बहुत पॉजिटिव कार्ड नहीं है, उसको देख के बिल्कुल भी आपने परेशान नहीं होना है। इनफैक्ट कैसे आप उस लाइफ के एरिया को और बेहतर कर सकते हैं उसके ऊपर आपने ज़्यादा फोकस करना है और इस रीडिंग को आपने एज गाइडेंस लेना है। क्योंकि देखिए, इसी इंटेंशन के साथ मैंने ये रीडिंग आपके लिए बनाई है कि ये रीडिंग आपको हेल्प करे जो आप खुद के लिए 2023 में चाहते हैं उसको क्रिएट करने के लिए 2023 को कैसे आप बेहतर कर सकते हैं, उस इंटेंशन के साथ मैंने रीडिंग बनाई है। और प्लीज़ आप भी इसी इंटेंशन के साथ इस रीडिंग को देखें।
तो चलिए जी शुरू करते हैं आपकी रीडिंग। चलिए लियोज, आप लोगों के लिए देखते हैं कि 2023 आपके लिए क्या लेकर आ रहा है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पर मैं हॉरोस्कोप स्प्रेड करने वाली हूँ। हॉरोस्कोप में 12 हाउसेस होते हैं और हर घर डिफरेंट लाइफ के एरिया को रिप्रेजेंट करता है। तो सबसे पहले मैं 12 हाउसेस यानी कि आपकी लाइफ के डिफरेंट एरियाज़ के लिए कार्ड्स निकालूंगी एंड मैं साथ के साथ आपको जो भी हाउस का सिग्निफिकेंस है, रोल है, वो भी शॉर्ट में बताऊंगी। तो चलिए जी, पहले आपके लिए कार्ड्स को अच्छे से शफल कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं Leo year 2023 yearly reading, Leo year 2023 yearly reading, Leo year 2023 yearly reading, Leo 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 2023 yearly reading. तो सबसे पहले हम फर्स्ट हाउस के लिए कार्ड निकालेंगे। फर्स्ट हाउस आपके सेल्फ का होता है और यहाँ पे आपके लिए किंग ऑफ कप्स का कार्ड है। सेकेंड हाउस वेल्थ का होता है, पोजीशंस का होता है, एसेट्स का होता है, उसके लिए आपके लिए एट ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। एंड वेल्थ के लिए पेंटिकल्स का card is a very very good card. Third house siblings का होता है, कैसे आप कम्युनिकेट करते हैं, शॉर्ट ट्रैवल्स का होता है, कैसे आप सोचते हैं उसका होता है, और उसके लिए द वर्ल्ड है, again a beautiful card. Fourth house mother का होता है, रेजिडेंस का होता है, व्हीकल का होता है, प्रॉपर्टी का होता है, इसे हम सुख स्थान भी कहते हैं। इसके लिए आप लोगों के लिए द सन का कार्ड है। बहुत ही ब्यूटीफुल कार्ड्स लियोज आपके लिए आ रहे हैं। चलिए देखते हैं अब फिफ्थ हाउस को। फिफ्थ हाउस रोमांस का होता है, लव का होता है, एजुकेशन का होता है, जो लोग कंसीव करना चाहते हैं उनका भी होता है। इसके लिए यहाँ पर टू ऑफ कप्स का कार्ड है। Wow wow Leos. And sixth house health का होता है, सर्विस टू अदर्स का होता है, जो लोग जॉब करते हैं प्रोफेशनल फ्रंट में जो लोग जॉब करते हैं उनके लिए भी हम सिक्स्थ हाउस को देखते हैं। एंड इसके लिए आप लोगों के लिए द एम्प्रेस का कार्ड है। सेवेंथ हाउस रिलेशनशिप का होता है, मैरिज का होता है, स्पाउस का होता है, पार्टनरशिप्स का होता है। इसके लिए आप लोगों के लिए टेन ऑफ कप्स का कार्ड है।
एंड एट्थ हाउस एंडिंग्स और बिगनिंग्स का होता है। एट्थ हाउस एंडिंग्स और बिगनिंग्स का होता है। इसके लिए आप लोगों के लिए द मून का कार्ड है। And ninth house long travel का होता है, धर्म स्थान है, स्पिरिचुअलिटी को रिप्रेजेंट करता है, हायर स्टडीज़ की बात करता है एंड लक हाउस भी इसको हम कहते हैं। इसके लिए आप लोगों के लिए फाइव ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। टेंथ हाउस प्रोफेशन का होता है, आपके you know क्या आप कर्म करते हैं उसका भी होता है। इसके लिए पेज ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। इलेवेंथ हाउस गेन का होता है, सोशल सर्कल का होता है, फ्रेंड्स का होता है। इसके लिए आप लोगों के लिए सेवन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। एंड ट्वेल्थ हाउस आपके सबकॉन्शियस लेवल के लिए फियर्स जो होते हैं, इनसिक्योरिटीज़ होती हैं, उनको रिप्रेजेंट करता है, एक्सपेंडिचर को रिप्रेजेंट करता है, फॉरेन कंट्री से रिलेटेड जो भी चीज़ें होती हैं उनके लिए होता है। इसके लिए आप लोगों के लिए द टॉवर का कार्ड है। अब हम ओशो जेन से ट्वेल्व हाउसेस के कार्ड्स निकालेंगे। यहाँ पर देखिए मैंने आपको ब्रॉडली स्पीकिंग हाउसेस के बारे में बता दिया है, तो I just take out the cards, twelve cards I take out. Leo year 2023 कैसा रहेगा डिफरेंट लाइफ के एस्पेक्ट्स के लिए? लियो के लिए ईयर 2023 कैसा रहेगा डिफरेंट लाइफ के एस्पेक्ट्स के लिए? लियो के लिए, सिंह राशि के लिए ईयर 2023 कैसा रहेगा for different areas of the life? Leo Singh राशि ईयर 2023 Yearly Reading, Leo सिंह राशि ईयर 2023 Yearly Reading, Leo सिंह राशि ईयर 2023 Yearly Reading, Leo सिंह राशि ईयर 2023 Yearly Reading, Leo Singh 2023 Yearly Reading, Leo सिंह राशि ईयर 2023 Yearly Reading, Leo सिंह राशि ईयर 2023 Yearly Reading. तो चलिए लियोज आप लोगों के लिए अब देख लेते हैं 2023 आपके लिए क्या लेकर आ रहा है डिफरेंट लाइफ के एस्पेक्ट्स में। तो फर्स्ट हाउस आपके लिए मैच्योरिटी है, सेकंड हाउस आइसोलेशन है, थर्ड हाउस द रिबेल है, फोर्थ हाउस करेज है, फिफ्थ हाउस कंपैरिजन है, सिक्स्थ हाउस साइलेंस है, सेवेंथ हाउस न्यू विजन है, seventh house, eighth house स्किज़ोफ्रेनिया है, नाइन्थ हाउस सॉरो है एंड टेंथ हाउस अबंडेंस है, इलेवेंथ हाउस पोस्टपोनमेंट है, ट्वेल्थ हाउस पॉलिटिक्स है। तो ये सारे कार्ड्स मैं आपको आपकी रीडिंग में समझाऊंगी, एक्सप्लेन करूंगी। अभी के लिए आप सिर्फ देख लें कि क्या कार्ड्स आपके लिए आ रहे हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग मुझे नीचे कमेंट सेक्शन पे लिखते हैं कि मैम प्लीज़ हमारे सामने कार्ड्स निकालिए, हम देखना चाहते हैं। तो मुझे लगा कि चलिए आपके सामने कार्ड्स निकालते हैं। ये ब्लेसिंग्स है, इसको मैं बाद में देखूंगी, पहले हम गाइडेंस आपके लिए देख लेते हैं। तो लियोज़, क्या आप लोगों के लिए गाइडेंस रहेगी जिसको फॉलो करके आप 2023 की एनर्जीज़ को और बेहतर कर सकते हैं? क्या लियोज़ के लिए गाइडेंस रहेगी जिसको फॉलो करके लियोज़ 2023 की एनर्जीज़ को अपने लिए और बेहतर कर सकते हैं? What is the guidance overall for Leos for the year 2023? What is the guidance for Leos overall for the year 2023? What is the guidance for Leos overall for year 2023? तो चलिए लियोज़, आप लोगों के लिए ईयर 2023 में क्या गाइडेंस है उसको देख लेते हैं। Okay, so the first is keeping still, second is dispersion and third is contemplation. ठीक है, मैंने इसलिए यहाँ पे थोड़ी देर होल्ड किया कि जो लोग रीड करना चाहते हैं वो रीड कर सकते हैं कि कार्ड में क्या लिखा हुआ है। अब हम देखते हैं कौन से फोकस एरियाज रहेंगे 2023 में। Overall 2023 for Leos, overall 2023 for Leos focus areas जिस पे लियोज आप फोकस कर रहे हैं या फिर आपको फोकस करना चाहिए, ख्याल रखना चाहिए। This also can be a sort of guidance for you Leos. Overall year 2023 for Leos, overall year 2023 for Leos, overall 2023 for Leos, overall 2023 for Leos, overall 2023 for Leos, overall year 2023 for Leos, overall year 2023 for Leos. तो सबसे पहला कार्ड आप लोगों के लिए है वैक्सिंग गिबियस मून।
सेकेंड कार्ड आपके लिए है प्लूटो स्कॉर्पियो। या those who want to read can read and I will explain you in your reading. And third आपके लिए कार्ड है root power Aquarius fixed. या या अब आपके लिए ब्लेसिंग्स देख लेते हैं लियोज की 2023 में आपके लिए क्या ब्लेसिंग्स हैं। Okay, what are the good things that 2023 is bringing in your life. वैसे तो हमने देखा आपके कार्ड्स बहुत ही अच्छे आए हैं, बट स्पेसिफिकली आपके लिए ब्लेसिंग्स देख लेते हैं। Blessings for Leos in the year 2023. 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 Blessings for the for Leos in the year 2023. Blessings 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 for Leos. तो यहाँ पे देखिए सैप है। I'll explain you the card in your reading. Second is <clears throat> inventor and third is youth. Okay जी, अब सिग्निफिकेंट आपके लिए लियोज मंथ्स देख लेते हैं कि कौन से सिग्निफिकेंट मंथ्स रहेंगे 2023 में। Leo's significant months in the year 2023, Leo's significant months in the year 2023, Leo's significant months in the year 2023, Leo's significant month in the year 2000, significant months in the year 2023, Leo's significant months in the year 2023, Leo's significant months in the year 2023, Leo significant months in the year 2023. October is going to be the significant month. January is also going to be the significant month. यहाँ पे भी मैं तीन कार्ड्स निकालूंगी एंड दिसंबर। तो लियोज आपके कार्ड्स मैंने निकाल दिए हैं। मिलते हैं आपकी रीडिंग में और डिटेल में आपसे बात करते हैं कि 2023 आप लोगों के लिए क्या लेकर आ रहा है।
तो चलिए लियोज, आप लोगों के लिए देखते हैं कि 2023 में आपकी डिफरेंट लाइफ के एरियाज़ में क्या हो रहा है। तो सबसे पहले फर्स्ट हाउस से शुरू करते हैं और जैसे कि मैंने आपको बताया फर्स्ट हाउस सेल्फ का होता है एंड फर्स्ट हाउस के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं king of cups and maturity.
दोनों ही cards mature emotions, mature feelings या फिर मैं कहूँगी ओवरऑल मैच्योरिटी को रिप्रेजेंट करते हैं। और कुछ ऐसा ही 2023 में आपके सेल्फ से रिलेटेड होता हुआ दिख रहा है। एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं। एंड देखिए सबसे अहम चीज़, एक नई बिगनिंग आपके सेल्फ से रिलेटेड 2023 में होती हुई दिख रही है। ये नई बिगनिंग अगेन जहां एक हैप्पीनेस, जॉय, सेटिस्फेक्शन लाती हुई दिख रही है, वहीं एक स्टेबिलिटी, एक ग्रोथ भी लाती हुई दिख रही है। I don't know इस कार्ड को आप कितना देख पा रहे हैं। मैच्योरिटी के कार्ड में जो फिगर हैं उनकी पूरी बॉडी में फ्लावर्स हैं। फ्लावर्स बहुत ही प्यारी खुशबू की बात करते हैं, खूबसूरती की बात करते हैं और कुछ ऐसा ही सेल्फ से रिलेटेड आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं या फिर सेल्फ से रिलेटेड 2023 में एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। यानी कि अगेन मैं कहूँगी एक खूबसूरती, एक ब्यूटीफुल एनर्जीज आप खुद से रिलेटेड महसूस करते हुए दिख रहे हैं। और इन जनरल लोगों के लिए भी बहुत लविंग, केयरिंग एटीट्यूड आपका रहता हुआ दिख रहा है। यहाँ पे लियोज एक चीज़ का ख्याल रखें कि खुद को लव करने में कॉम्प्रोमाइज़ ना करें, या फिर जितना आप दूसरों के लिए लविंग केयरिंग हो रहे हैं खुद के लिए भी उतनी लविंग केयरिंग एनर्जीज रखें। एंड देखिए अगर किसी भी आपके लव्ड वंस, क्लोज वंस को किसी हेल्प सपोर्ट की ज़रूरत है, आप देते हुए दिख रहे हैं। और कहीं देखिए फिर से मैं कहूँगी कि एक नई बिगनिंग हो रही है और खुद से रिलेटेड जो भी आप कर रहे हैं, जो भी हो रहा है 2023 में, वो कहीं एक अगेन हैप्पीनेस, जॉय, सेटिस्फेक्शन आपको देता हुआ दिख रहा है। तो अगेन सेल्फ से रिलेटेड 2023 की एनर्जीज लियोज आपके लिए बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही मैच्योर और बहुत ही अच्छी रहती हुई दिख रही हैं। और सेकेंड हाउस के लिए आप लोगों के लिए लियोज कार्ड्स हैं eight of pentacles and isolation. Isolation का कार्ड एक तकलीफ़ की बात करता है, एक you know pen की बात करता है, एक हर्ट की बात करता है, या तो पीछे you know money, पैसे से रिलेटेड एक तकलीफ़, एक पेन आपके लिए रहा, या फिर देखिए कि डीपर लेवल के लिए कुछ चीज़ें हैं मनी, पैसा, पोजीशन से रिलेटेड जो आपको एक तकलीफ़ दे रही हैं, जो आपको परेशान कर रही हैं, जो एक अगेन मैं कहूँगी पेन आपको दे रही हैं, एक हर्ट आप महसूस कर रहे हैं। लेकिन जो भी आप डीपर लेवल पे महसूस कर रहे हैं, सरफेस लेवल के लिए एट ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है कि आप बहुत एफर्ट कर रहे हैं, बहुत मेहनत कर रहे हैं फाइनेंशियली चीज़ों को बेटर करने के लिए, और कहीं देखिए आपको रिजल्ट भी मिलता हुआ दिख रहा है। इनफैक्ट देखिए बहुत ज़्यादा आप हर छोटी-छोटी चीज़ पे अटेंशन पे कर रहे हैं, हर वो चीज़ जिसकी ज़रूरत है या मैं कहूँगी जिस पे एफर्ट करने की ज़रूरत है, फाइनेंशियली चीज़ों को बेटर करने के लिए, मनी से रिलेटेड एक कंफर्ट आपकी लाइफ में लाने के लिए, वो आप करते हुए दिख रहे हैं या वही मेहनत भी आप करते हुए दिख रहे हैं। और पूरा का पूरा फोकस आपका 2023 में रह रहा है कि फाइनेंशियली कैसे एक स्टेबिलिटी आपकी लाइफ में है। और देखिए स्पेशली ये उन लोगों के लिए ज़्यादा रहेगा जो लोग वर्किंग हैं या फिर जो प्रोफेशनली काम करते हैं। जो हाउसवाइफ्स हैं उनके लिए देखिए आपके लिए इन जनरल फाइनेंशियली जो भी घर से रिलेटेड मैनेज करने की ज़रूरत होती है उससे रिलेटेड आप एफर्ट कर रहे हैं, लेकिन डीपर लेवल के लिए कोई चीज़ आपको परेशान कर रही है, कोई चीज़ कहीं आपको बॉदर कर रही है। और फिर से मैं कहूँगी कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि पीछे you know किसी चीज़ को, सॉरी किसी चीज़ नहीं, मनी, पैसा, फाइनेंसेस से रिलेटेड एक हर्ट, एक पेन रहा और कहीं ये पेन, यही हर्ट आपको मोटिवेट कर रहा है या फिर और ज़्यादा आपके अंदर ये डिज़ायर एक लेकर आ रहा है कि आपने बहुत एफर्ट करना है और फाइनेंशियली चीज़ों को आपने बेटर करना है। और फिर से मैं कहूँगी कि देखिए आपकी एफर्ट का आपको रिज़ल्ट मिलेगा 2023 में। आपकी मेहनत, आपका डेडिकेशन, आपका डिवोशन इस डायरेक्शन में वेस्ट नहीं जाएगा। थर्ड हाउस के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं the world and the rebel. Third house कहीं शॉर्ट ट्रैवल्स की बात करता है और द वर्ल्ड कहीं लॉन्ग ट्रैवल की बात करता है। तो जो भी कंट्रीज़ आपके आसपास हैं, यानी कि आपकी कंट्री के आसपास हैं, आप हो सकता है कि 2023 में उनको विज़िट करें। अगेन देखिए शॉर्ट ट्रैवल्स कहीं आउट ऑफ द कंट्री से रिलेटेड रहती हुई दिख रही हैं या विद इन कंट्री में भी हो सकता है कि आप ट्रैवल कर रहे हैं। और कहीं द वर्ल्ड का कार्ड एक फेज़ के एंड होके नए फेज़ के शुरू होने की बात करता है। तो सिबलिंग से रिलेटेड कुछ इश्यूज़ हैं, कुछ मसले अगर हैं तो वो एंड हो रहे हैं, एक नई बिगनिंग हो रही है। और कहीं देखिए आप बहुत स्ट्रांगली अपने लिए स्टैंड्स लेते हुए दिख रहे हैं। रिबेल का कार्ड कहीं किसी के अगेंस्ट जाने की, यानी कि अपने किसी सिबलिंग के अगेंस्ट जाने की भी बात करता है। या फिर मैं कहूँगी कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आप अपने सिबलिंग्स को लेकर बहुत प्रोटेक्टिव हो रहे हैं। और देखिए थर्ड हाउस से रिलेटेड जो भी चीज़ें आती हैं आप उनके लिए बहुत एक्टिव एनर्जीज में रहते हुए दिख रहे हैं, एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हुए दिख रहे हैं। फिर से देखिए थर्ड हाउस से शॉर्ट ट्रैवल आती है तो शॉर्ट ट्रैवल से रिलेटेड एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं या फिर शॉर्ट ट्रैवल्स आपकी हो रही हैं।
एंड कहीं सिबलिंग से रिलेटेड अगेन मैं कहूँगी स्टैंड्स लेते हुए दिख रहे हैं, उनके लिए अगेन प्रोटेक्टिव होते हुए दिख रहे हैं। कोई एक फेज़ उनके साथ एंड हो रहा है, नया फेज़, नई बिगनिंग रहती हुई दिख रही है, या फिर सिबलिंग से एक आपको अप्रिसिएशन, रिकग्निशन भी मिलती हुई दिख रही है। एंड ओवरऑल भी देखिए जो भी आप कह रहे हैं, जो भी आप सोच रहे हैं, कहीं उससे रिलेटेड भी एक जो भी लोग आपके आसपास हैं उनसे अप्रिसिएशन, रिकग्निशन मिलती हुई दिख रही है। और आपकी थिंकिंग नॉर्मली काफ़ी रिबेलियस सी होती हुई दिख रही है, यानी कि आप चीज़ों को लेकर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करने के लिए रेडी दिख रहे हैं, आप आउट ऑफ द वे जाके चीज़ों को करना चाह रहे हैं। जैसे होता है ना कि आप बहुत प्यार से बात कर रहे हैं, आप बहुत लविंगली बात कर रहे हैं, ऐसा नहीं रहता हुआ दिख रहा है। इनफैक्ट अगर आपका नेचर ही है कि आप बहुत प्यार से बात करते हैं या फिर आप कभी भी आ, बहुत स्ट्रांगली अपना स्टैंड नहीं लेते हैं, या आप you know एक hard tone is not the right word, जैसे होता है ना कि बहुत एसर्टिवली अपने लिए बात नहीं करते हैं या नॉर्मली बात नहीं करते हैं, तो 2023 में कहीं you know आप बहुत कॉन्फिडेंटली अपनी बातों को कहते हुए दिख रहे हैं, आप कहीं बहुत एसर्टिवली चीज़ों को कहते हुए दिख रहे हैं और कहीं ऐसी ही आपकी सोच भी रहती हुई दिख रही है। अगेन मैं कहूँगी कि बहुत एक मीठी मीठी, बहुत एक you know प्यार मोहब्बत वाली बातें आप जनरली नहीं कर रहे हैं। देखिए मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप लव रिलेशनशिप्स में बहुत ज़्यादा हार्ड हो रहे हैं, आ, ये एक you know एक ओवरऑल एनर्जीज़ की बात है कि जहाँ पे आपको ज़रूरत है स्टैंड लेने की, जहाँ पे ज़रूरत है एसर्टिवली चीज़ों को कहने की, जो कि आप अगर पीछे नहीं कहते थे तो आप कहीं 2023 में कहते हुए दिख रहे हैं, और अगर आप कहते थे तो और ज़्यादा ये एनर्जीज़ रहती हुई दिख रही हैं। फिर से मैं कहूँगी कि ऐसा नहीं है कि आप हर इंसान से ही ऐसे बात कर रहे हैं या फिर लव रिलेशनशिप्स में भी आपका ऐसा कम्युनिकेशन रह रहा है। ऑब्वियसली लव रिलेशनशिप्स में इंसान you know एक प्यार मोहब्बत की बात करता है, लेकिन जैसे पीछे अगर आप प्यार मोहब्बत की बात करते हुए भी डरते थे या घबराते थे तो वो कहीं डर ख़त्म होता हुआ दिख रहा है। I think now I got the right thing कि आप you know डर नहीं रहे हैं कोई भी चीज़ कहते हुए, कोई भी चीज़ एक्सप्रेस करते हुए। आप फिर से मैं कहूँगी बहुत कॉन्फिडेंटली, बहुत एसर्टिवली जो फील कर रहे हैं, जो महसूस कर रहे हैं, उसको कम्युनिकेट करते हुए दिख रहे हैं। And this is again the right way you know जो ये कार्ड्स एक्सप्लेन कर रहे हैं। एंड 4th house के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं करेज एंड द सन।
और देखिए 4th house से मदर आती हैं, व्हीकल्स, प्रॉपर्टी को भी 4th house represent करता है और 4th house को हम सुख स्थान भी कहते हैं। तो देखिए जहाँ करेज का कार्ड इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज, छोटे मोटे मसले रहने की बात करता है, वहीं सन का कार्ड इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड बहुत ज़बरदस्त एक हैप्पीनेस, जॉय, सक्सेस, सेटिस्फेक्शन भी रहने की बात करता है। तो देखिए इन दोनों कार्ड्स को कंबाइन करें तो अगेन मैं कहूँगी कि अगर आप व्हीकल खरीदना चाहते हैं, प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं, तो कुछ इश्यूज, कुछ मसले रह रहे हैं, या फिर मदर से रिलेटेड भी हो सकता है कुछ इश्यूज, कुछ मसले रहें। ये सब के लिए डिफर करेंगे। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि मदर की हेल्थ थोड़ी ठीक ठाक नहीं रह रही है या फिर छोटे मोटे इश्यूज हो रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि मदर के साथ आपका रिलेशनशिप है उसमें छोटे मोटे इश्यूज हो रहे हैं। और देखिए ये जो दो चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने कहा सबके लिए डिफरेंट इश्यूज और मसले रह सकते हैं। कुछ के लिए मदर लैंड से रिलेटेड कुछ इश्यूज, कुछ मसले रह सकते हैं, लेकिन साथ ही साथ देखिए आप बहुत will power, बहुत डिटर्मिनेशन के साथ चीज़ों को डील भी करते हुए दिख रहे हैं, करेजियसली अपफ्रंट होके चीज़ों को डील कर रहे हैं, आपको सक्सेस मिल रही है और बहुत ज़बरदस्त हैप्पीनेस, जॉय भी मिलती हुई दिख रही है। और जो लियोज will power, determination नहीं रख रहे हैं उनके लिए मैसेज है कि देखिए डेफिनेटली आपको सक्सेस मिलेगी। यानी कि अगेन अगर आप प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं तो आप डेफिनेटली खरीद पाएंगे, लेकिन चैलेंजेस होंगे और आप यहीं पे डर गए तो फिर आपको सक्सेस नहीं मिलेगी। लेकिन अगर आपने हिम्मत रखी, करेजियसली चीज़ों को डील किया तो डेफिनेटली आप प्रॉपर्टी को खरीद पाएंगे। इसी से ही रिलेटेड बहुत एक हैप्पीनेस रहती हुई दिख रही है। और इसी तरीके से अगर आप व्हीकल खरीदना चाहते हैं तो छोटे-मोटे चैलेंजेस रह सकते हैं, लेकिन उनको अगर आपने ओवरकम कर लिया, फिर से मैं कहूँगी आपने will power determination रखी तो आप खरीद पाएंगे। एंड देखिए बहुत ही पॉजिटिविटी के साथ आप हर चीज़ को डील करते हुए दिख रहे हैं। सन का कार्ड कहीं एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड की बात करता है और बहुत ज़बरदस्त एक क्लैरिटी की भी बात करता है। हम सब जानते हैं जब सुबह सन आता है तो अंधेरा गायब हो जाता है, तो पीछे अगर कुछ भी आपके माइंड में कन्फ्यूजन थी या कोई चीज़ आपको परेशान कर रही थी, बॉदर कर रही थी, आप बहुत ज़्यादा you know low feel कर रहे थे, तो कहीं 2023 में ओवरऑल के लिए ही एक हैप्पीनेस, जॉय रहती हुई दिख रही है। मन में एक सुख रहता हुआ दिख रहा है, एक सुकून रहता हुआ दिख रहा है। बहुत ज़्यादा हर चीज़ को लेकर आपके माइंड में एक क्लैरिटी रहती हुई दिख रही है और बहुत अगेन पॉजिटिविटी के साथ आप हर चीज़ को डील कर रहे हैं। फिर से मैं कहूँगी कि छोटे-मोटे चैलेंजेस रह रहे हैं, लेकिन आप कहीं घबराते हुए नहीं दिख रहे हैं, आप कहीं बिल्कुल भी परेशान होते हुए नहीं दिख रहे हैं, जो कि बहुत बहुत बड़ी बात होती है लियोज।
क्योंकि देखिए ये ज़िंदगी है, ऐसा नहीं हो सकता कि किसी की भी लाइफ में कुछ इश्यूज़, कुछ मसले ना हो, चाहे वो दुनिया का सबसे रईस इंसान हो, सबसे ज़्यादा पावरफुल इंसान हो, फेमस हो या सबसे ज़्यादा एनलाइटेंड बीइंग हो, हर एक की लाइफ में इश्यूज़ आते हैं। लेकिन जब हम इन मसलों को लेकर डर जाते हैं, घबरा जाते हैं, वीक पड़ जाते हैं, तो ये मसले बहुत बड़े हो जाते हैं। और जब हम स्ट्रांग हो जाते हैं तो ये प्रॉब्लम्स बहुत छोटी हो जाती हैं। और कहीं आप इतने स्ट्रांग रहते हुए दिख रहे हैं कि जो भी इश्यूज़ हैं वो आपके ऊपर इम्पैक्ट नहीं डाल पा रहे हैं, या मैं कहूँगी कि नेगेटिवली एक you know effect आपको नहीं कर पा रहे हैं। फिफ्थ हाउस के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं two of cups and comparison. Again देखिए टू ऑफ कप्स का कार्ड फिफ्थ हाउस के लिए बहुत ब्यूटीफुल एनर्जीज की बात करता है। जो भी लोग you know love relationship में हैं उनका रिलेशनशिप और बेटर होता हुआ दिख रहा है। जो लोग सिंगल हैं उनके लिए बहुत ही क्लियरली यहाँ पे टू ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि आप किसी के साथ रिलेशनशिप में रहेंगे। और ओवरऑल भी देखिए फिफ्थ हाउस कहीं प्लेजर का घर होता है, तो आप you know relationships पे फोकस करते हुए दिख रहे हैं और रिलेशनशिप से ही आपको एक हैप्पीनेस, एक जॉय रहती हुई दिख रही है। यहाँ पे मैं ब्रॉडर लेवल के लिए रिलेशनशिप्स की बात कर रही हूँ क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। कुछ के लिए कोई खास रिलेशनशिप हो सकता है, कुछ के लिए ओवरऑल हो सकता है कि रिलेशनशिप्स की वजह से एक हैप्पीनेस, एक जॉय रह रही है। और जो लोग you know पढ़ाई लिखाई से रिलेटेड देख रहे हैं, क्योंकि फिफ्थ हाउस एजुकेशन का भी घर होता है, उनके लिए भी देखिए एक सेटिस्फेक्शन, एक जॉय रहती हुई दिख रही है। हो सकता है कि कोई इंसान आपको पढ़ाई लिखाई में हेल्प कर रहा है, सपोर्ट कर रहा है, किसी लव्ड वन की वजह से आप और ज़्यादा पढ़ाई पे कंसंट्रेट कर पा रहे हैं, फोकस कर पा रहे हैं, या फिर एजुकेशन से रिलेटेड चीज़ें बेहतर हैं क्योंकि कोई लव्ड वन आपको सपोर्ट कर रहा है। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आप you know education से रिलेटेड किसी को हेल्प कर रहे हैं। और फिर से मैं कहूँगी ये घर प्लेजर का होता है, तो आप अपने लव्ड वंस के साथ ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग भी करते हुए दिख रहे हैं। लेकिन देखिए सरफेस लेवल पे सब चीज़ें बहुत बेहतर हैं, लेकिन डीपर लेवल के लिए कंपैरिजन का कार्ड कह रहा है कि किसी चीज़ को लेकर एक कंपैरिजन आपके माइंड में चलता जा रहा है। थोड़ा सा आप माइंड से चीज़ों को डील कर रहे हैं, थोड़ा सा एक एनालिसिस भी आप रिलेशनशिप्स को लेकर कर रहे हैं, या फिर से मैं कहूँगी कि सरफेस लेवल पे सब कुछ बहुत अच्छा है, आपको आपके लव्ड वन की तरफ से प्यार मिलता हुआ दिख रहा है, एक you know care मिलती हुई दिख रही है, आप भी कहीं ऐसी ही एनर्जीज में उनके लिए रहते हुए दिख रहे हैं। लेकिन फिर भी नीचे कंपैरिजन का कार्ड कह रहा है कि कोई चीज़ है जिसके बारे में आप बहुत ज़्यादा माइंड से सोच रहे हैं, या फिर लिटरली you know किसी चीज़ को आप कंपेयर कर रहे हैं। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, सबके लिए ये कंपैरिजन, ये माइंड वाली एनर्जीज, ये लॉजिकल एनर्जीज डिफर कर सकती हैं।
और यस, ओवरऑल देखिए फिफ्थ हाउस से जो भी चीज़ें आती हैं उनसे रिलेटेड फिर से मैं कहूँगी कि बहुत ब्यूटीफुल एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। अगेन अगर आप सिंगल हैं तो आप you know relationship में जाते हुए दिख रहे हैं, यानी कि आपकी लाइफ में कोई आता हुआ दिख रहा है। अगर आप ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं तो आपका रिलेशनशिप बेटर होता हुआ दिख रहा है, नेक्स्ट लेवल पे जाता हुआ दिख रहा है, शादी एंगेजमेंट की बात होती हुई दिख रही है। जो लोग पढ़ाई से रिलेटेड देख रहे हैं उनके लिए भी एक हैप्पीनेस जॉय रहती हुई दिख रही है। लेकिन डीपर लेवल के लिए कोई चीज़ या तो आपको बॉदर कर रही है या फिर आप बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, बहुत ज़्यादा कंपेयर कर रहे हैं। और यहाँ पे मैं आपको यही कहूँगी लियोज़ कि अगर आप भी ऐसा पाएँ तो इस चीज़ को ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। एंड यहाँ पे देखिए मैं ये नहीं कहूँगी कि कंपटीशन, कंपैरिजन बुरी चीज़ें होती हैं। At times competition and comparison हमें बहुत ज़्यादा ग्रो करने में हेल्प करते हैं, हमारी लाइफ में प्रोग्रेस लाने में हेल्प करते हैं। और अगर आपको भी लगे कि ये जो कंपैरिजन, कंपटीशन या लॉजिकल एनर्जीज रह रही हैं, इससे you know जो भी अच्छी चीज़ें हैं वो और बेहतर हो रही हैं, बहुत अच्छी बात है। लेकिन अगर आपको लगे कि आपके इस माइंडसेट की वजह से चीज़ें ख़राब हो रही हैं या फिर आप परेशान हो रहे हैं, तो अगेन इसको ज़रूर आप चेक करके करेक्ट करें। सिक्स्थ हाउस के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं साइलेंस एंड द एम्प्रेस। दोनों ही बहुत ही ब्यूटीफुल कार्ड्स हैं और सिक्स्थ हाउस से हेल्थ आती है। आप अगर you know professional front में जॉब करते हैं तो जॉब भी कहीं सिक्स्थ हाउस रिप्रेजेंट करता है, सर्विस टू अदर्स भी सिक्स्थ हाउस रिप्रेजेंट करता है। और कहीं देखिए इस हिसाब से देखें तो हेल्थ पे आप फोकस करते हुए दिख रहे हैं। और यहाँ पे देखिए हो सकता है कोई फीमेल है वो बहुत आपको मोटिवेट कर रही हैं कि आप अपनी हेल्थ का ख्याल रखें। और ये फीमेल कोई भी हो सकती हैं, लेकिन वो फीमेल जिनकी मदरली एनर्जीज़ हैं, मैं सिर्फ मदर की बात नहीं कर रही हूँ, कोई भी फीमेल हो सकती हैं, इनफैक्ट आपकी वाइफ भी हो सकती हैं जिनकी बड़ी मदरली एनर्जीज़ हैं, केयरिंग हैं, लविंग हैं। तो देखिए फिर से मैं कहूँगी कि सिक्स्थ हाउस के लिए एम्प्रेस का कार्ड कहीं देखिए हेल्थ का ख्याल रखने की बात करता है। हो सकता है कि लियोज आप रख रहे हैं, नहीं रख रहे हैं तो ये कार्ड कहता है कि प्लीज़ आप इस चीज़ को लाइटली ना लें। यहाँ पे मैं ये नहीं कह रही हूँ कि हेल्थ से रिलेटेड कुछ इश्यूज रहेंगे, please I am not saying that. Empress का कार्ड बहुत ब्यूटीफुल एनर्जीज की बात करता है। इनफैक्ट एम्प्रेस का कार्ड सेल्फ लव की भी बात करता है। तो हो सकता है बहुत सारे लियोज इस चीज़ को प्रैक्टिस कर रहे हैं, जो नहीं कर रहे हैं उनके लिए मैसेज है। एंड साइलेंस का कार्ड भी कहीं एक सुकून की बात करता है, पीस की बात करता है, क्लैरिटी की बात करता है, पॉजिटिविटी की बात करता है। तो फिर से देखिए प्रोफेशनल फ्रंट में अगर आप जॉब कर रहे हैं तो जॉब से रिलेटेड एक कंफर्ट रहता हुआ दिख रहा है, एक लग्जरी रहती हुई दिख रही है, यानी कि आप अपने कंफर्ट से अपने प्रोफेशनल फ्रंट में काम करते हुए दिख रहे हैं। आपको बहुत एक लव केयर जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके लिए काम करते हैं, उनसे मिलता हुआ दिख रहा है और आप भी ऐसी ही लविंग केयरिंग एनर्जीज़ में अपने कोलीग्स के साथ रहते हुए दिख रहे हैं। एंड कहीं देखिए आप बहुत ही अपने you know lifestyle भी मेंटेन करते हुए दिख रहे हैं। जब मैं कहती हूँ लाइफस्टाइल मेंटेन करते हुए दिख रहे हैं, मतलब वर्क फ्रंट पे बहुत आप स्टाइल से जाते हुए दिख रहे हैं, बहुत एक स्टाइल मेंटेन करते हुए दिख रहे हैं। एंड हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो भी देखिए, या तो आप अपनी हेल्थ का ध्यान रख रहे हैं और नहीं रख रहे हैं, तो ये कार्ड कहता है कि किसी फिज़िकल एक्सरसाइज, किसी फिज़िकल एक्टिविटी में आप खुद को ज़रूर इन्वॉल्व करें। ओवरऑल अगेन साइलेंस का कार्ड इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड एक सुकून महसूस करने की बात करता है, एक पीस रहने की बात करता है, एक क्लैरिटी, एक पॉजिटिविटी भी रहने की बात करता है। सेवेंथ हाउस के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं ten of cups and new vision. Again देखिए सेवेंथ हाउस में टेन ऑफ कप्स का कार्ड बहुत ब्यूटीफुल एनर्जीज की बात करता है। जो भी लोग you know शादी करना चाह रहे हैं या फिर अगेन मैं कहूँगी वो चाहते हैं कि 2023 में आपकी शादी हो जाए, यहाँ पे टेन ऑफ कप्स का कार्ड आप लोगों के लिए बहुत एक फेवरेबल, बहुत एक कंड्यूसिव एनर्जीज़ की बात करता है, यानी कि आपकी शादी होने के बहुत सारे चांसेस 2023 में रहते हुए दिख रहे हैं। और जो लोग ऑलरेडी शादीशुदा हैं उनकी मैरिड लाइफ अच्छी रहती हुई दिख रही है। और यहाँ पे देखिए मैं ब्रॉडर लेवल की बात कर रही हूँ, मैं रोज़मर्रा की बात नहीं कर रही हूँ जहाँ पे आर्ग्यूमेंट हो सकते हैं, इश्यूज मसले हो सकते हैं। बेसिकली देखिए अगर पीछे इश्यूज हो रहे थे या फिर अगर किसी का भी रिलेशनशिप डाइवोर्स के उस पे था कि भाई इतनी ज़्यादा चीज़ें ख़राब हो रही थी कि लग रहा था कि अलग ही हो जाएंगे, तो रिकन्सिलिएशन होता हुआ दिख रहा है। आप दोनों के बीच में ब्रॉडर लेवल के लिए प्यार रहता हुआ दिख रहा है, रिलेशनशिप बेटर होता हुआ दिख रहा है, एक कंप्लीशन रहती हुई दिख रही है, आप चीज़ों को एंजॉय करते हुए दिख रहे हैं। एंड न्यू विजन का कार्ड नए तरीके से रिलेशनशिप्स को या फिर अपने पार्टनर को देखने की, उनके साथ एक you know चीज़ों को डील करने की बात करता है, उनके साथ एक रिलेशनशिप की भी बात करता है। यहाँ पे सेवेंथ हाउस पार्टनरशिप की भी बात करता है। तो जो लोग पार्टनरशिप में काम करते हैं उनके लिए भी 2023 काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है, यानी कि आपकी आपके पार्टनर के साथ बॉन्डिंग अच्छी रहती हुई दिख रही है, आप लोगों के व्यूज़ मैच करते हुए दिख रहे हैं, आपस में प्यार मोहब्बत रहता हुआ दिख रहा है।
तो फिर से मैं कहूँगी सेवेंथ हाउस से रिलेटेड भी चीज़ें बहुत अच्छी रहती हुई दिख रही हैं। एंड हो सकता है लियोज़ कि आप थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हैं, थोड़े से एडजस्टमेंट्स कर रहे हैं, नए तरीके से अगेन मैं कहूँगी चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं, चीज़ों को देखना चाह रहे हैं और हो सकता है कि इसी की वजह से आपका रिलेशनशिप बेटर रहता हुआ दिख रहा है, रिलेशनशिप में एक प्यार मोहब्बत रहता हुआ दिख रहा है। और देखिए फिर से जो लोग you know सोच रहे हैं कि 2023 में शादी होगी या नहीं होगी, टेन ऑफ कप्स का कार्ड बहुत ही एक पॉजिटिव एनर्जीज की इसी डायरेक्शन में बात करता है। तो सेवेंथ हाउस बहुत अच्छा आप लोगों के लिए रह रहा है, यानी कि मैरिज, पार्टनरशिप्स, रिलेशनशिप्स ओवरऑल अच्छे रहते हुए दिख रहे हैं। अगेन छोटे मोटे कॉम्प्रोमाइजेस हो सकता है लियोज आपको करने पड़ रहे हैं, लेकिन इन कॉम्प्रोमाइजेस की वजह से आपकी लाइफ में, आपके रिलेशनशिप्स में एक हैप्पीनेस, एक जॉय, एक सेटिस्फेक्शन रह रही है। आप अपने पार्टनर के साथ कहीं you know eating, drinking, merry making भी प्लान करते हुए दिख रहे हैं, या फिर इन चीज़ों पे फोकस कर रहे हैं, या ये आप दोनों के बीच में रह रही हैं। एट्थ हाउस के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं द मून एंड स्किज़ोफ्रेनिया। और देखिए एट्थ हाउस से आती हैं एंडिंग्स और बिगनिंग्स, और यहाँ पे देखिए बहुत ग्रेट कार्ड्स नहीं हैं। तो एक एरिया जिस पे आपको 2023 में काम करना है वो है एंडिंग्स एंड बिगनिंग्स। कुछ चीज़ें हैं जिनको आप अपने माइंड से नहीं एंड कर पा रहे हैं, हो सकता है फिजिकल लेवल पे वो एंड हो गई हैं, लेकिन उसी से ही रिलेटेड एक फियर रह रहा है, एक इनसिक्योरिटी रह रही है, एक कन्फ्यूजन रह रही है, और कहीं अगेन मैं कहूँगी इसी से ही रिलेटेड आप बहुत कंफर्टेबल मन ही मन नहीं महसूस कर रहे हैं। एक स्टक एनर्जीज हैं जहाँ पे ना तो आप कम्प्लीटली आगे बढ़ पा रहे हैं, यानी कि नई चीज़ों को अपनी लाइफ में ला पा रहे हैं, एक एक्सेप्टेंस ला पा रहे हैं, और ना ही पुरानी चीज़ों को आप कम्प्लीटली let go कर पा रहे हैं। और इस पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम फोर्थ हाउस को देखें, क्योंकि फोर्थ हाउस सुख स्थान होता है, यहाँ पर करेज का कार्ड कुछ चैलेंजेस की बात करता था। हालांकि देखिए द सन के कार्ड में हमने देखा कि आप बहुत पॉजिटिविटी के साथ चीज़ों को डील कर रहे हैं। तो देखिए हो सकता है कि यहाँ पे जो भी चैलेंजेस हैं वो इसी वजह से भी रह रहे हैं क्योंकि आप कुछ चीज़ों को अपने मन से एंड नहीं कर पा रहे हैं, या फिर उनसे रिलेटेड जो भी फियर्स हैं उनको आप कम्प्लीटली नहीं ओवरकम कर पा रहे हैं। तो यहाँ पे मैं आपको यही कहूँगी लियोज़ कि 85 टू 90% जो भी फियर्स हमारी लाइफ में होते हैं वो बेबुनियाद होते हैं, उनका कोई बेस नहीं होता है, जिसकी वजह से हम अपनी ज़िंदगी में बहुत कुछ नहीं कर पाते हैं और जिसकी वजह से हम कम्प्लीटली भी बहुत सारी चीज़ों को नहीं इंजॉय कर पाते हैं। तो फिर से मैं कहूँगी कि इस चीज़ पे ज़रूर आप अटेंशन दें कि इन फियर्स को आप ओवरकम करें, इन जो इनसिक्योरिटीज़ हैं या फिर पुरानी चीज़ों का जो इम्पैक्ट, जो एक असर आपके मन में है, उसको आप ओवरकम करें। इसके ऊपर ज़रूर आप you know attention दें या फिर इस चीज़ को ज़रूर आप चेक करके करेक्ट करें। नाइन्थ हाउस के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं five of pentacles and sorrow. और देखिए नाइन्थ हाउस कहीं स्पिरिचुअलिटी का होता है, तो लियोस कहीं 2023 में एक स्पिरिचुअल ग्रोथ अगर आप चाह रहे हैं तो वो होती हुई नहीं दिख रही है, या फिर आप इतना रिलीजियस स्पिरिचुअल एक्टिविटीज़ में नहीं पार्टिसिपेट कर रहे हैं। कुछ लोग अगर किसी रिलीजियस प्लेस को विजिट करना चाह रहे हैं 2023 में तो उससे रिलेटेड या तो इश्यूज़ मसले रह रहे हैं या फिर आप नहीं विजिट कर रहे हैं। लॉन्ग ट्रैवल से रिलेटेड भी इश्यूज़ मसले रह रहे हैं या फिर आप उतना लॉन्ग ट्रैवल नहीं कर पा रहे हैं। और यहाँ पर देखिए जो लोग हायर एजुकेशन करना चाह रहे हैं आउट ऑफ कंट्री या फिर विद इन द कंट्री भी फर्दर पढ़ाई करना चाह रहे हैं, उनके लिए भी इश्यूज़ मसले रह रहे हैं। और कहीं यही चीज़ें या फिर you know इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड आप थोड़ा सा मायूस हो रहे हैं, आप थोड़ा सा उदास हो रहे हैं। फिर से देखिए अगर आप लॉन्ग ट्रैवल करना चाह रहे हैं, आप नहीं कर पा रहे हैं या फिर उससे रिलेटेड इश्यूज़ रह रहे हैं, ये आपको परेशान कर सकते हैं। अगर आप फर्दर पढ़ाई करना चाह रहे हैं तो इससे रिलेटेड इश्यूज़ रह रहे हैं या फिर आप नहीं कर पा रहे हैं और आप थोड़े से मायूस हो रहे हैं, या फिर देखिए आप स्पिरिचुअल रिलीजियस एक्टिविटीज़ में जिस तरीके से चाहते हैं उस तरीके से पार्टिसिपेट नहीं कर पा रहे हैं। और ओवरऑल के लिए देखिए लियोज़, आपको ऐसा लग सकता है कि लक उतना आपको फेवर नहीं कर रहा है जितना आप डिज़र्व करते हैं, उस तरीके से चीज़ें नहीं रह रही हैं या फिर उस तरीके से किस्मत आपका साथ नहीं दे रही है। देखिए मैं ये नहीं कह रही हूँ कि चीज़ें ठीक नहीं हो रही हैं, क्योंकि देखिए फोर्थ हाउस में सन का कार्ड एक हैप्पीनेस की बात करता है, या फिर मैं कहूँगी जो भी हो रहा है आप बहुत पॉजिटिविटी के साथ चीज़ों को डील कर रहे हैं। एंड सेकेंड हाउस जो कि वेल्थ का होता है उसमें भी कहीं एट ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड एफर्ट की बात करता है, मेहनत की बात करता है और किसी लेवल पे पॉजिटिव रिजल्ट्स भी मिलने की बात करता है। लेकिन फिर भी देखिए, फिर से मैं कहूँगी नाइन्थ हाउस के लिए five of pentacles and sorrow के कार्ड्स कहते हैं कि आपको ये चीज़ें उतनी सेटिस्फेक्शन नहीं दे पा रही हैं, या फिर किस्मत की तरफ से, लक की तरफ से एक शिकायत आपको 2023 में रह सकती है। लेकिन फिर भी मैं कहूँगी कि अगेन आप बहुत पॉजिटिविटी के साथ चीज़ों को डील कर रहे हैं। ये चीज़ भी बियॉन्ड द पॉइंट आपको मायूस या फिर बियॉन्ड द पॉइंट आपको इफ़ेक्ट नहीं कर रही है। टेंथ हाउस के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं page of pentacles and abundance.
दोनों ही पेंटिकल्स के कार्ड्स हैं, दोनों ही स्टेबिलिटी सिक्योरिटी की बात करते हैं, दोनों ही मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड किसी लेवल पे किसी तरीके के गेन, किसी तरीके के फ़ायदे की बात करते हैं। तो देखिए ओवरऑल के लिए अगर मैं देखूं तो 2023 में आपका प्रोफेशनल फ्रंट काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। लेकिन देखिए पेज ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहीं एक छोटा छोटा एफर्ट या छोटी छोटी एक फाइनेंशियल ग्रोथ रहने की बात करता है। इनफैक्ट ये कार्ड कहता है कि स्टार्टिंग में हो सकता है चीज़ें उतनी बड़ी आपके प्रोफेशनल फ्रंट में नहीं हो रही हैं जितना आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं या फिर जितना आपको लगता है आप डिज़र्व करते हैं या जितना आप चाहते हैं। लेकिन ये कार्ड कहता है कि अगर आप कंसिस्टेंसी के साथ एफर्ट करते रहेंगे तो ये जो छोटी छोटी सी चीज़ें आपको दिख रही हैं ये बहुत बड़ी हो जाएंगी, ये बहुत ज़्यादा you know vast हो जाएंगी। और कहीं अबंडेंस का कार्ड भी इन्हीं एनर्जीज को कंफर्म करता है। देखिए पेज टारो में बच्चे होते हैं तो बच्चे छोटी चीज़ों की बात करते हैं और अबंडेंस में किंग ऑफ पेंटिकल्स है, किंग कहीं एक मैच्योर एनर्जीज की बात करता है। तो फिर से देखिए हो सकता है स्टार्टिंग में कुछ चीज़ें बहुत छोटी हैं, लेकिन उन पे जब आप काम करेंगे, डेडिकेशन डिवोशन के साथ एफर्ट करेंगे तो बाय द एंड ऑफ 2023 उन्हीं छोटी छोटी चीज़ों को आप बहुत बड़ा कर देंगे, बहुत मैच्योर कर देंगे और बहुत ज़्यादा फाइनेंशियली या फिर मनी से रिलेटेड चीज़ों को अपनी लाइफ में बेहतर कर पाएंगे। लेकिन फिर से मैं कहूँगी कि स्टार्टिंग में हो सकता है कि उस तरीके से चीज़ें ना रहें। तो देखिए अगेन ब्रॉडर लेवल के लिए टेंथ हाउस को देखें तो टेंथ हाउस प्रोफेशन की बात करता है और प्रोफेशन आपका 2023 में अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी रहती हुई दिख रही है और बहुत प्रैक्टिकल, बहुत रियलिस्टिक तरीके से आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट में चीज़ों को भी करते हुए दिख रहे हैं। इलेवेंथ हाउस के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं seven of wands and postponement. और देखिए सेवन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहीं you know effort की बात करता है, अगेन किसी तरीके की एक इश्यूज, मसलों की बात करता है और हो सकता है कि फ्रेंड सर्कल से रिलेटेड, सोशल लाइफ से रिलेटेड कुछ इश्यूज, कुछ मसले रह रहे हैं और देखिए आप बहुत एफर्ट, बहुत मेहनत करते हुए दिख रहे हैं, आप उन्हीं इश्यूज, उन्हीं मसलों को ओवरकम करते हुए दिख रहे हैं। तो देखिए नटशल में मैं कहूँगी कि कहीं you know आपको सक्सेस मिल रहा है, लेकिन उसके लिए एक आपको स्मूथ गोइंग नहीं मिल रही है, आपको एक्स्ट्रा एफर्ट करना पड़ रहा है, आपको you know extra एक इनिशिएटिव, एक्स्ट्रा एक्शन लेना पड़ रहा है। तो फिर से मैं कहूँगी कि किसी फ्रेंड के साथ अगर कुछ इशू, कुछ मसला अभी रह रहा है या फिर हो सकता है कि 2023 में रहे, तो आप आउट ऑफ द वे जा रहे हैं, बहुत करेजियसली चीज़ों को डील कर रहे हैं, कुछ you know छोटे मोटे प्रॉब्लम्स रह सकते हैं, लेकिन एंड में चीज़ें ठीक हो रही हैं, यानी कि अगेन आपको सक्सेस मिल रहा है। लेकिन बहुत जैसे मैं बोलूँ ना कि एक सोशल लाइफ आपकी बहुत ग्रेट है, आप बहुत सोशलाइज कर रहे हैं, चीज़ें उस हिसाब से बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल और अमेजिंग रह रही हैं, तो उस तरीके से लियोज़ आप लोगों के लिए नहीं रह रहा है। और पोस्टपोनमेंट का कार्ड कहता है कि कुछ चीज़ें डिले भी हो रही हैं, कुछ चीज़ों को आप अवॉइड कर रहे हैं, या फिर ये भी हो सकता है लियोज़ कि आप ही you know बहुत ज़्यादा सोशलाइज डीपर लेवल के लिए नहीं करना चाह रहे हैं, यानी कि दिल से मन से आप बहुत सोशलाइज नहीं करना चाह रहे हैं, बहुत actively you know friend circle में नहीं आप अपने आप को इन्वॉल्व करना चाह रहे हैं। और सरफेस लेवल पे हो सकता है कि आप कभी-कभी होता है ना कि हम लोगों का मन रखने के लिए या फिर you know society में क्योंकि हमें कुछ चीज़ें करनी पड़ती हैं, उन चीज़ों की वजह से आप पार्टिसिपेट कर रहे हैं, उन चीज़ों की वजह से आप इन्वॉल्व हो रहे हैं। क्योंकि इलेवेंथ हाउस गेन हाउस होता है, लाभ का स्थान होता है, तो यहाँ पे देखिए लाभ से रिलेटेड भी बहुत आसानी से चीज़ें आपकी लाइफ में 2023 में नहीं रहेंगी। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि लाभ नहीं होगा, गेन नहीं होगा, क्योंकि देखिए यहाँ पे सेवन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड सक्सेस की अगेन बात करता है, लेकिन ये कार्ड कहता है success with extra effort, success with extra initiative. तो अगर आप करेजियसली चीज़ों को डील करेंगे, बहुत ज़्यादा you know boldly अगर हर चीज़ को फेस करेंगे, एक्स्ट्रा एफर्ट करेंगे, एक्स्ट्रा इनिशिएटिव लेंगे, तो डेफिनेटली आपको गेन मिलेगा, लाभ होगा। लेकिन जैसे होता है ना कभी-कभी हमने कुछ भी नहीं किया और हमें लगता है पता नहीं कैसे हमें ये चीज़ मिल गई, पता नहीं कैसे हमें इतना फ़ायदा हो गया, तो वो एनर्जीज़ 2023 में कार्ड्स के हिसाब से नहीं रहेंगी। गेन से रिलेटेड चीज़ें थोड़ी सी डिले भी हो सकती हैं, पोस्टपोन भी हो सकती हैं, यानी कि आपकी पेमेंट्स थोड़ी सी डिले हो सकती हैं, या और भी किसी तरीके के इमोशनल, मेंटल, लव रिलेशनशिप से रिलेटेड गेन्स हैं तो वो भी कहीं you know थोड़ा सा डिले हो सकते हैं, इन द सेंस कि आपने किसी के साथ बहुत अच्छा किया तो आपको इमीडिएटली एक वापसी नहीं मिल रही है, थोड़ा सा डिले होकर आपको एक वापसी मिल रही है, एक फ़ायदा हो रहा है। तो देखिए कितनी बार ये होता है कि प्रोफेशनल फ्रंट हमारा बहुत अच्छा चल रहा है, लेकिन फाइनेंशियली चीज़ें कहीं उतनी ग्रेट नहीं रह रही क्योंकि पेमेंट्स डिले हो रही हैं, या फिर जितना हमने प्रॉफिट एक्सपेक्ट किया उतना प्रॉफिट नहीं हो रहा है। तो इस तरीके से चीज़ें रहती हुई दिख रही हैं, या मैं कहूँगी कि जो चीज़ें मेरे माइंड में आ रही हैं, मैं कह रही हूँ सबके लिए डिफरेंट सिनेरियोज हो सकते हैं। और लियोज़ आपकी लाइफ है, आप ज़्यादा उसको समझते हैं, तो हो सकता है कि आपको कोई क्लू मिल रहा हो इस रीडिंग से जिसको आप you know check करके करेक्ट करें और इस चीज़ को भी आप अपनी लाइफ में बेटर कर पाएँ कि कैसे आप अपने प्रॉफिट को, कैसे आप अपने गेन को और बढ़ाएं, क्योंकि जो भी आप कर रहे हैं उससे रिलेटेड अगेन प्रोफेशनल फ्रंट अच्छा जा रहा है लेकिन उतना गेन नहीं हो रहा है, तो कैसे इसको मैक्सिमाइज़ करें, कैसे इसको बढ़ाएं, इसके ऊपर आप ज़रूर फोकस करें। ट्वेल्थ हाउस के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं पॉलिटिक्स एंड द टॉवर. और देखिए ट्वेल्थ हाउस से फियर्स आते हैं, इनसिक्योरिटीज़ आती हैं और यहाँ पे भी दोनों ही कार्ड्स कहीं इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड कुछ इश्यूज़, कुछ मसले रहने की बात करते हैं। और देखिए हमने एट्थ हाउस में भी देखा था कि कुछ चीज़ों को आप एंड नहीं कर पा रहे हैं, जिसकी वजह से या अदरवाइज़ भी एक फियर, एक इनसिक्योरिटी है। और यहाँ पे देखिए ट्वेल्थ हाउस का कार्ड भी कहीं कुछ फियर्स, कुछ इनसिक्योरिटी से रिलेटेड इश्यूज़, मसले रहने की बात करता है। और ये सब के लिए डिफ़र करेगा, कुछ के लिए हो सकता है कि पास्ट में कुछ ऐसी चीज़ें हुई जिनका डर आपके मन में है, और कहीं हो सकता है लियोस कि आप खुद को भी नहीं ये एक्सेप्ट कर रहे हैं, आप खुद से भी छुपा रहे हैं, या फिर इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड एक कहीं you know आप चीज़ों को मैनिपुलेट कर रहे हैं, डिप्लोमेटिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं, और ऐसा करके लियो सिर्फ और सिर्फ आप अपना नुकसान कर रहे हैं। क्योंकि देखिए अगर कोई चीज़ टूटी हुई है, ऊपर से अगर हम उसे कवर कर दें, ऊपर से ब्यूटीफाई कर दें, तो वो हमारा पर्पस नहीं सॉल्व करता है। जैसे ही you know ऊपर की एक लेयर हटेगी तो हम नीचे की जो एक इश्यूज़ हैं, प्रॉब्लम्स हैं, उसको देख पाएंगे। तो देखिए यहाँ पे मैं आपको यही कहूँगी लियोस कि जो डीप रूटेड फियर्स हैं, जो डीप रूटेड इश्यूज़ हैं, जिनकी वजह से you know आप हो सकता है चीज़ें जो भी अच्छी हैं उनको भी कम्प्लीटली नहीं इंजॉय कर पा रहे हैं, उनको डील करना बहुत इंपॉर्टेंट है। और मैंने अभी आपको कहा भी कि 85% टू 90% जो भी फियर्स होते हैं वो बेबुनियाद होते हैं, तो इनको ज़रूर आप अपफ्रंट होके डील करें और इनको कैसे आप ओवरकम करें इस पे ज़रूर आप फोकस करें। क्योंकि कभी-कभी देखिए हम क्या करते हैं ना, इनको अवॉइड करते हैं, हम इनको डील नहीं करते हैं, हमें लगता है ऐसा करके हम एक हैप्पीनेस, एक जॉय अपनी लाइफ में लेकर आएंगे, लेकिन ऐसा करके हम कभी भी एक कंप्लीट हैप्पीनेस नहीं ला पाते हैं, क्योंकि बैक ऑफ द माइंड में वो चीज़ हमको परेशान करती रहती है। तो फिर से मैं कहूँगी कि एक एक्सेप्टेंस लेकर आएँ, एक you know कैसे आप इन चीज़ों को ओवरकम कर सकते हैं उस पर फोकस करें, क्योंकि ये कार्ड एक्सपेंडिचर और फॉरेन कंट्री का भी होता है, तो इन चीज़ों से रिलेटेड भी इश्यूज रह सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको यही कहूँगी कि जो भी खर्चा कर रहे हैं थोड़ा सा हिसाब से करें, थोड़ा सा देख के करें। और अगर आप you know out of the country रहते हैं तो जो भी चीज़ें रिक्वायर्ड हैं, पेपर वर्क है या कुछ भी होता है, देखिए जो मेरे माइंड में आ रहा है मैं कह रही हूँ, वो अपने पूरे कर लें, चीज़ों को बहुत कैजुअल ना लें, स्पेशली जो फॉरेन कंट्री से रिलेटेड चीज़ें हैं, और इन चीज़ों पे आप ज़्यादा अटेंशन दें। तो ओवरऑल के लिए अगर मैं देखूं लियोज़ तो जो प्रॉब्लम एरियाज़ हैं या फिर जिन चीज़ों पे वर्क करने की ज़रूरत है, बेटर करने की ज़रूरत है, वो है आपकी endings and beginnings, fears, insecurity and कहीं you know spiritual growth या फिर लॉन्ग ट्रैवल से रिलेटेड जो भी इश्यूज़ हैं। तो इनको अगर आप थोड़ा सा चेक करते हैं, थोड़ा सा इन पे फोकस करके इनको इम्प्रूव करने की कोशिश करते हैं तो 2023 को आप और बेहतर कर पाएंगे। एंड you know बाकी के एरियाज़ देखें तो सेल्फ से रिलेटेड बहुत एक ग्रोथ होती हुई दिख रही है और फाइनेंसेस भी कहीं इम्प्रूव हो रहे हैं, आप एफर्ट करते हुए दिख रहे हैं। फोर्थ हाउस से एक पीस, हैप्पीनेस, जॉय आती है, वो भी ओवरऑल एक्सटर्नल लेवल पे रह रही है एंड रिलेशनशिप्स भी आपके ठीक रहते हुए दिख रहे हैं। तो बाकी एरिया सब ठीक ठाक हैं। बस फिर से मैं कहूँगी कि अपने फियर्स, अपनी इनसिक्योरिटीज़ को ज़रूर आप ओवरकम करें, इनको ज़रूर आप you know upfront होके डील करें, इनको आप इग्नोर ना करें, अवॉइड ना करें। एंड अब देखते हैं लियोज़ कि आपके लिए क्या गाइडेंस है। तो गाइडेंस के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं कीपिंग स्टिल, और ये कार्ड कहता है meditation, self renewal, composure, detachment, self acceptance and serenity. तो देखिए यहाँ पे मैंने आपको कहा कि कहीं एक्सेप्टेंस नहीं है फियर्स और इनसिक्योरिटीज़ को लेके, और ये कार्ड भी आपको यही गाइडेंस दे रहा है कि कहीं you know एक एक्सेप्टेंस चीज़ों को लेकर आएँ और सेल्फ रिन्यूअल, ये तो हमने देखा ही कि आपके सेल्फ से रिलेटेड एक नई बिगनिंग हो रही है और इसको आप और ज़्यादा एनहांस करें कि कैसे आप you know अपने आप को और बेटर कर सकते हैं, कैसे अपने सेल्फ के लिए और ग्रोथ ला सकते हैं और कॉन्फिडेंस ला सकते हैं और you know self love आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, इस पे आप ज़रूर फोकस करें। एंड सेकेंड is contemplation और कॉन्टम्पलेशन एंड ये कार्ड कहता है gaining overview, detached observation, increased understanding, solitude, integration through reflection. तो देखिए ये कार्ड कहता है कि जो भी करें बहुत सोच समझ के करें, बिना सोचे समझे ना करें। एंड देखिए यहाँ पे दोनों ही कार्ड्स कहीं डिटैचमेंट की बात करते हैं, तो थोड़ा सा you know एक डिटैचमेंट रखें। ये सबके लिए डिफ़र करेगा, कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि मनी, पैसा, टैंजिबल चीज़ों को लेकर बहुत ज़्यादा आप अटैच ना हो, कुछ के लिए रिलेशनशिप्स हो सकते हैं। और देखिए मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप अटैचमेंट ना रखें, लेकिन इतनी ज़्यादा अटैचमेंट ना रखें कि फिर आप परेशान हों, तो इस चीज़ का आप ख्याल रखें। एंड यहाँ पे है डिस डिस्पर्जन का कार्ड और ये कहता है diffuse negativity, restore harmony, circulate, revitalize, dissolve divisions, lighten up. तो देखिए बहुत ही क्लियरली ये कार्ड कहता है कि अगर किसी भी चीज़ को लेकर आप नेगेटिव महसूस कर रहे हैं तो उसको आप ओवरकम करें, कैसे एक सुकून रहे, कैसे एक पीस रहे आपकी लाइफ में, उस पर फोकस करें।
एंड एक और चीज़ ये कार्ड कहता है रिवाइटलाइज। तो देखिए फिर से ये कार्ड कहता है कि अपनी एनर्जीज़ को रिचार्ज करें, अपने आप को रिजुविनेट करें, खुद पे आप बहुत ज़्यादा फोकस करें। हालांकि देखिए आपके कार्ड्स कह रहे हैं कि खुद से रिलेटेड एक ग्रोथ हो रही है और कहीं गाइडेंस के कार्ड कहते हैं कि और ज़्यादा इस पे फोकस करें। और देखिए ओवरऑल सारे ही कार्ड्स कह रहे हैं कि जो भी नेगेटिव एनर्जीज़ हैं और नेगेटिव एनर्जीज़ आपके कार्ड्स में एक फियर, एक इनसिक्योरिटी दिख रही है, उसको आपने फिर से मैं कहूँगी कि डील करना है, ओवरकम करना है।
एंड अब
ब्लेसिंग्स देख लेते हैं। एंड ब्लेसिंग्स के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है सैप। सैप का कार्ड रिसोर्सेज की बात करता है, flow, wealth, essence of life की बात करता है, नरिशमेंट, स्वीटनेस की बात करता है, वाइटलिटी की बात करता है, रूट्स, अबंडेंट, फिजिकल हेल्थ की बात करता है। और देखिए आपके कार्ड्स में भी हमने देखा कि फिजिकल हेल्थ ठीक ठाक रहती हुई दिख रही है। वेल्थ से रिलेटेड स्टार्टिंग में हो सकता है चीज़ें उतनी ग्रेट नहीं रह रही हैं जितनी आपने एक्सपेक्ट करी हैं या आप चाह रहे हैं, लेकिन धीरे धीरे जैसे जैसे आप वर्क कर रहे हैं by the end of 2023 wealth, money, पैसे से रिलेटेड चीज़ें अच्छी रहती हुई दिख रही हैं, क्योंकि देखिए आपका प्रोफेशनल फ्रंट ठीक ठाक रह रहा है। प्रॉब्लम तब होती है जब you know professional front में इश्यूज़ होते हैं। जब प्रोफेशनल फ्रंट ठीक होता है, हम मेहनत करते हैं, तो देर सवेर फाइनेंशियली भी चीज़ों को हम बेटर कर लेते हैं। तो कुछ ऐसा ही आपके कार्ड्स भी कहते हुए दिख रहे हैं। और ये कार्ड भी कहीं देखिए वेल्थ की बात करता है, तो वेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से बाय द एंड ऑफ 2023 चीज़ें काफ़ी अच्छी रहती हुई दिख रही हैं, एक स्वीटनेस रहती हुई दिख रही है। और वो देखिए हमें सन का भी कार्ड कह रहा था, फिजिकल हेल्थ भी ठीक रहती हुई दिख रही है, वाइटलिटी रहती हुई दिख रही है। एंड इन्वेंटर का कार्ड इनोवेशन की बात करता है, क्रिएटिव की बात करता है, gadgets, technology, ground breaking development की बात करता है, सेटिंग ट्रेंड्स की बात करता है, मास्टर माइंड की बात करता है, मॉडर्न एरा की बात करता है। तो कोई नई चीज़ भी आप क्रिएट कर रहे हैं, इन्वेंट कर रहे हैं 2023 में, ये सबके लिए डिफर करेगा क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। एंड थर्ड ब्लेसिंग आप लोगों के लिए यूथ है। और देखिए हम सब जानते हैं कि यूथ जोश की बात करता है, हाई एनर्जी लेवल्स की बात करता है, यंग दिखने की बात करता है, बहुत एक you know physically चीज़ों के बहुत ग्रेट भी रहने की बात करता है। तो ये सब भी 2023 में रह रहा है। एक you know active energies दिख रही हैं और कहीं यूथ का कार्ड भी फिजिकली चीज़ों के बहुत ग्रेट या बहुत अच्छा रहने की बात करता है। एंड अब आप लोगों के लिए फोकस एरियाज देख लेते हैं।
तो यहाँ पे देखिए वैक्सिंग गिबियस मून है और ये कार्ड कहता है perfection, mindfulness, action. Make sure you are paying attention to all the details and staying mindful about what is happening both externally and internally. तो देखिए बहुत ही क्लियरली ये कार्ड कहता है कि छोटी-छोटी सी अटेंशन, छोटी-छोटी सी डिटेल्स पे आप अटेंशन दें, जो भी आप कर रहे हैं सोच समझ के करें। और यहाँ पे देखिए एक चीज़ मैं और ऐड करूँगी कि क्या आप चाह रहे हैं और क्या आपके एक्शंस हैं, इन चीज़ों पे आपने अटेंशन देनी है। मोस्ट ऑफ द टाइम्स हम चाहते कुछ और हैं, बोलते कुछ और हैं, सोचते कुछ और हैं, करते कुछ और हैं, हमारी लाइफ में होता कुछ और है। तो इस चीज़ का ख्याल रखें कि ये सारी चीज़ें सिंक इन हो, जो आप चाह रहे हैं उसके साथ आपके एक्शंस मैच करें और आपकी एनर्जी, आपकी वाइब मैच करे और बहुत सोच समझ के माइंडफुलनेस के साथ आप चीज़ों को करें एंड एक्शन इनिशिएटिव्स भी लें। अगेन देखिए आपके माइंड में क्या चल रहा है उसका ख्याल रखें और क्या आप कर रहे हैं उसका भी ख्याल रखें। सेकेंड इज़ प्लूटो स्कॉर्पियो और ये कार्ड कहता है passion, friendship, strength, courage. The only thing that will make you happy is being happy with who you are and not who people think you are. तो देखिए सबसे ज़्यादा ख्याल आपने 2023 में इस चीज़ का रखना है कि आप अपने बारे में क्या सोच रहे हैं और you know आप क्या हैं, और इसकी आपने बिल्कुल भी परवाह नहीं करनी कि लोग आपके बारे में क्या सोच रहे हैं। और देखिए बहुत बड़ा एक रीज़न हमारी परेशानी का होता है कि हम जब अपने से ज़्यादा लोगों के बारे में सोचते हैं, हम लोगों को तो खुश कर नहीं पाते हैं लेकिन हम बहुत परेशान रहते हैं। क्योंकि देखिए आप जितना भी ज़िंदगी में अच्छा कर लें, जितना भी अच्छा कर लें, हमेशा ही दो चार लोग होंगे जो आपको गलत कहेंगे। You can never ever please everybody. तो इस चीज़ का ख्याल रखें, लोगों के बारे में परवाह ना करें, सोसाइटी के बारे में परवाह ना करें। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप इन सब चीज़ों के अगेंस्ट जाएं, लेकिन इन सब चीज़ों की वजह से आप खुद को परेशान ना करें। यानी कि अगर आपको लगता है कि कोई भी चीज़ आप कर रहे हैं वो एकदम से ठीक है और लोग आपको you know opposite बोल रहे हैं या फिर लोग क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं, तो आप बिल्कुल उनकी परवाह ना करें। अगेन देखिए ये कार्ड कहता है the only thing that will make you happy is being happy with who you are. आप कौन हैं, आप क्या हैं, आपकी क्या डिज़ायर्स हैं, आपकी क्या विशेज़ हैं, उन पे आप अटेंशन दें। और इन्हीं चीज़ों को आप सिर्फ इसलिए कॉम्प्रोमाइज़ ना करें क्योंकि लोग इसको एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, लोग you know इस चीज़ को लाइक नहीं कर रहे हैं, क्योंकि ये सबसे बड़ा दुख का कारण होता है। और इस चीज़ का ख्याल आपने बहुत ज़्यादा रखना है एंड अपने बारे में आपने ज़्यादा सोचना है। और देखिए हमने कहीं और भी कहा था कि आपने सेल्फ लव को प्रैक्टिस करना है, ये कार्ड भी कहीं उसी चीज़ को और ज़्यादा कंफर्म कर रहा है।
एंड थर्ड है आपके लिए एक्वेरियस। ये कार्ड कहता है your root power stems from a stable and consistent interplay with your community and friends. You are the pillar of a large group of people. Your success lies in cultivating innovative, funny and futuristic ideas. तो फ्यूचर से रिलेटेड आप प्लानिंग करें। और देखिए कहीं ये फ्रेंड सर्कल की भी बात करता है और हमने देखा कि आप बहुत ज़्यादा एक्टिवली फ्रेंड सर्कल में इन्वॉल्व नहीं होना चाह रहे हैं, तो इन्हीं चीज़ों को लेकर एक बैलेंस रखें, यानी कि आप कम्प्लीटली विड्रॉ भी ना करें और आप बहुत ज़्यादा you know social life में इन्वॉल्व भी ना करें, एक बैलेंस आप बना के रखें। और अब देखते हैं लियोज़ की आपके लिए कौन से सिग्निफिकेंट मंथ्स हैं। तो सिग्निफिकेंट मंथ्स आप लोगों के लिए हैं अक्टूबर एंड दिसंबर एंड जनवरी। तो फिर से मैं आपको बता देती हूँ, जनवरी, दिसंबर एंड अक्टूबर, ये आप लोगों के लिए 2023 के लिए सिग्निफिकेंट मंथ्स होंगे। तो ये था लियोज़ आप लोगों के लिए 2023 की रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब।